नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं विरद एक बार आपके समक्ष फिर से हाजिर हुआ हूँ आपके इस चहेते कार्यक्रम History on Map में। तो आज के History on Map में हम लोग akbar के बारे में पढ़ने वाले हैं। पिछले में हमने हुमायूं के बारे में पढ़ा था, उसके पहले हमने बाबर के बारे में पढ़ा, और यहाँ से धीरे धीरे करके जो मुगल काल है उनके जो एक्सपेंशंस हैं, उनका जो विस्तार है वो आपको समझ में आने लगा होगा या आएगा अभी आगे चल करके। तो आ, मैप में जो महत्वपूर्ण स्थान हैं इनके इतिहास से संबंधित, akbar के इतिहास से संबंधित, उनके ऊपर आज का हमारा डिस्कशन रहेगा। लेकिन चलने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं शुरुआत में ही कि भाई आज छः तारीख हो चुकी है और छः मतलब दो दिन और बचे हैं जब इस क्लास की शुरुआत हो जाएगी। तो ये जो क्लास है ये 8 जुलाई 2024 से शुरू हो रही है और शाम को 6 बजे शुरू हो रही है। क्लास कौन सी है या किस पर्पस से चलाई जा रही है, क्या कवरेज होगा इसमें, तो इसमें आपको पूरा का पूरा इंटरव्यू तक, प्रारंभिक परीक्षा से लेकर के प्रारंभिक परीक्षा से लेकर के इंटरव्यू तक पूरी तैयारी कराई जाएगी। ठीक है, लाइव क्लासेस इसमें मिलेंगी, तो आपको दिख ही रहा है कि लाइव है। ठीक है, तो आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, लेकिन ये रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आप देख सकते हैं। ठीक है, आप ये रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हैं अगर कोई क्लास मिस हो जाती है तो इसमें कोई परेशान होने की विशेष बात है नहीं। बैच नंबर टू है जो कि पॉलिटी विषय के साथ शुरू हो रहा है। इसमें मैं आपको इतिहास पढ़ाऊंगा। शुरुआत में अमरेंद्र सर यहाँ पर पॉलिटी से शुरुआत करेंगे। एडमिशन लेने का प्रोसेस क्या है, आप वेबसाइट पे जाइएगा या फिर आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए StudyIQ का, और वहाँ पर हिंदी वाले सेक्शन में जा करके UPSC वाले सेक्शन में जाइए और वहाँ पर आप अपना कोर्स ये परचेज कर सकते हैं। इसी तरीके का, जैसे ये आपको दिख रहा है, इसी तरीके का वहाँ पर भी थंबनेल बना होगा। विरद लाइव कोड लगाना है परचेज करने से पहले, जहां पर आपको कूपन अप्लाई करने की बारी आती है, वहां पर ऑलरेडी तीन चार कूपन लिखे हैं, उसको मत अप्लाई कीजिएगा। विरद लाइव कोड को लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और ये बैच आपको मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में अट्ठारह किताबों के सेट के साथ उपलब्ध हो जाएगा। तो ये मैंने आपको बता दिया। चलिए अब हम शुरुआत कर लेते हैं हमारे प्रोग्राम History on Map की। ठीक है, चलिए आप सब लोगों को मालूम है हमारे प्रोग्राम का नाम क्या है, History on Map. हम नक्शे पर इतिहास पढ़ रहे हैं और इसमें हम लोग मुगल वंश पढ़ रहे हैं और मुगल वंश में आज हम पढ़ेंगे akbar.
आज हमें पढ़ना है किसके बारे में? akbar के बारे में। जैसा कि हम हमेशा आपको बताते हैं कि आपको कोड इस्तेमाल करना है Virad live, V I R A D L I V E. कुछ भी परचेज करना चाहते हैं आप virad लाइव कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए, तो इसको पढ़ने से पहले जैसा कि आपको मालूम ही है कि हमको यहाँ पर मैप ड्रॉ करना पड़ेगा, तो चलिए हम लोग मैप ड्रॉ करते हैं। इस पोर्शन को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं और आपके लिए मैप यहाँ पर हम ड्रॉ करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आप सब लोगों को मालूम होना चाहिए कि हम लोग akbar के इतिहास को पढ़ रहे हैं, तो इसका विस्तार जो है वो दक्षिण भारत की तरफ भी थोड़ा जाएगा। तो इसलिए आज के मैप में नॉर्दर्न इंडिया और सदर्न इंडिया थोड़ो दोनों जो हैं वो थोड़े थोड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए मैप की शुरुआत करते हैं और हमेशा की तरह हम साउथ इंडिया से आपको ले चलते हैं रूबरू कराने। आज मैं आउटलाइनिंग जो है इसकी <clears throat> एक मिनट, आज मैं आउटलाइनिंग जो है इसकी हल्की कर दे रहा हूँ, जिससे कि बाकी की जो चीज़ें हैं वो आपको सही तरीके से दिखाई दे सकें। और ये हम यहाँ से मुड़ जाएंगे पूरब की तरफ, तकरीबन कुछ इस तरीके से समथिंग। और हमको उत्तर भारत का नक्शा बना लेना चाहिए यहाँ पर, जिससे कि आपको परेशानी ना हो। ऐसे करके यहाँ अंदर जा करके आप थोड़ा सा बाहर निकलेंगे, ऊपर की ओर से थोड़ा सा टिल्ट करते हुए, और यहाँ पे आप भारत का नक्शा बना लेंगे। अब चाहें तो आप यहाँ पर नेपाल ऐसे करके ड्रॉ करें या फिर आप सीधे ऊपर का हिस्सा ड्रॉ कर दें, एक ही बात होगी, उसमें कोई विशेष दिक्कत वाली बात नहीं होगी। पर जो भी है आप ऐसे करके इसको ड्रॉ कर सकते हैं। अब इसमें आप नदियों को भी बना लीजिए लगे हाथ, है ना। जैसे कि आप यहाँ कहीं से सिंधु नदी को ला सकते हैं, ये आपकी सिंधु नदी हो जाती है और इधर से नक्शा इधर निकल जाएगा, ठीक है, सिंध का प्रांत उस तरफ बन जाएगा। और यहीं कहीं से आप सतलज रिवर तो चाहें ले आ सकते हैं, ये सतलज रिवर हो जाएगी। यहीं कहीं से आप गंगा नदी का प्रवाह भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। और ये आपकी यमुना नदी हो जाएगी और ये आकर के कहीं मिल जाएगी इनसे। और चाहेंगे तो आप यहीं से आपका ये ब्रह्मपुत्र नदी भी ऐसे बहती हुई पूरब की तरफ से बहती हुई आती है और फिर इनके साथ ऐसे यहाँ पे ब्रांचेस बना देती है। तो ये कुछ नदियां हैं जो प्रमुख मैंने आपको यहाँ पर बना करके दिखा दी। I hope कि आपको ये पॉइंट्स जो हैं वो ऑलरेडी क्लियर होंगे, ये लोकेशंस आपको ऑलरेडी क्लियर होंगी, इनमें से बहुत सारी। इंडिया का ये मैप है। अब देखिए मैं जिसके बारे में डिस्कशन करने जा रहा हूं आज वो है akbar, और इनको हम लोग कहते हैं जलालुद्दीन, जलालुद्दीन muhammad akbar.
ठीक है, हुमायूं के बेटे हैं, हुमायूं के पुत्र हैं ये। और 1542 में इनका जन्म जो है वो राणा वीरसाल के यहाँ हुआ था। 1542 में वीरसाल के यहाँ इनका जन्म हुआ था। वीरसाल, राणा वीरसाल, उनके यहाँ जन्म हुआ था। और अमरकोट के राजा थे। कहाँ के राजा थे? अमरकोट, सिंध प्रांत के पास में। आपको यहां कहीं आप देखेंगे तो आपको अमरकोट देखने को मिलेगा, इस जगह कहीं, इस प्रोविंस में, यहाँ यहीं कहीं आपको अमरकोट देखने को मिलेगा। सपोज that यहाँ कहीं अमरकोट, ठीक है, अमरकोट के ये शासक हुआ करते थे, अमरकोट। ठीक है, यहां पे इनका जन्म होता है, akbar का जन्म होता है 1542 में। लेकिन आपको मालूम है कि जिस समय akbar का जन्म हुआ है उसके पश, उस समय या उस दौरान आपको मालूम है कि जो हुमायूं हैं वो संघर्षरत हैं और उन्हें अपने दिल्ली वापस जो है जाना है, दिल्ली का उनको ताज वापस पाना है। दिल्ली उनसे छिन चुकी थी, सूरी वंश के शासक ने इनसे दिल्ली क्या कर ली थी, छीन ली थी। तो ये है दिल्ली, ठीक है, यहाँ इनको वापस जाना है। इसके बारे में हम लोग कल पढ़े हैं। और इस दौरान, जिस दौरान हुमायूं की मृत्यु होती है 1556 में, उस समय हुमायूं जो है वो पंजाब में एक जगह पड़ती है गुरदासपुर, वहां पे कालानूर में स्थित हैं ये। ठीक है, तो पंजाब में कालानूर में, या कालानौर जिसको बोल सकते हैं, कालानौर, पंजाब का ये इलाका है गुरदासपुर, गुरदासपुर। तो akbar जो है उस समय कहां पर है, मैंने आपको बताया। akbar जो है उस समय 1556 में आप देखेंगे तो ये कालानौर में है। कालानौर कह सकते हैं या कालानूर कह सकते हैं, एक ही बात है। गुरदासपुर, गुरदासपुर पंजाब। और यहीं पर जब यह खबर मिलती है कि पिताजी नहीं रहे तो शीघ्रतिशीघ्र इनका राज्याभिषेक किया जाता है। राज्याभिषेक, ठीक है, राज्याभिषेक किया जाता है, वो भी ईंट पत्थर से बने हुए एक सिंहासन से। ठीक है, ईंटों का एक सिंहासन बनाया जाता है और जल्दी से इनका राजतिलक कर दिया जाता है। बहरहाल इनके राज्य की शुरुआत या इनका ठीक ठाक तरीके का इतिहास शुरू होता है पानीपत के युद्ध से। और पानीपत का युद्ध हुआ है 5 नवंबर 1556 को। तो आपने देखा कि इनका भी शुरुआत हो रहा है पानीपत के युद्ध से। पानीपत का युद्ध नवंबर 1556 में इनको लड़ना पड़ा है। और इसमें जो लड़ाई हो रही है वो आप देखेंगे akbar की लड़ाई हो रही है आदिल शाह से।
किससे हो रही है akbar की लड़ाई? आदिल शाह से। लेकिन आप कहेंगे कि सर हमने तो इसमें हेमू का नाम सुना है, बिल्कुल सही बात है। आदिल शाह की ओर से हेमू विक्रमादित्य, जो कि अंतिम हिंदू शासक दिल्ली के कहलाते हैं, हेमू विक्रमादित्य, विक्रमादित्य की इन्होंने उपाधि ली थी, ठीक है। और akbar की तरफ से बैरम खान, बैरम खान के संरक्षण में ही कुछ समय तक akbar को बिताना पड़ा था। तो बेसिकली इनकी लड़ाई है और भाग्य ने हेमू का साथ नहीं दिया है और हुमा, क्या नाम है, akbar का साथ दिया है। इस युद्ध में विजय जो है वो akbar के दल की होती है। उसके बाद लगातार ये बहुत सारी विजय करते चले जाते हैं। जैसे पंद्रह सौ अट्ठावन में इन्होंने अजमेर जीत लिया, 1558 में इन्होंने अजमेर को जीता, अजमेर, ठीक है, अजमेर 1558 में आप अजमेर जीत लेते हैं, ठीक है, आपके पास अजमेर आ जाता है। इसी तरीके से मतलब इधर के छोटे मोटे इलाके उन्होंने जीतने शुरू कर दिए हैं। फिफ्टीन फिफ्टी एट के बाद फिफ्टी नाइन में अगर आप देखेंगे तो यहीं कहीं पर ग्वालियर पड़ेगा, इसी जगह पर कहीं पर ग्वालियर, ठीक है, तो इन्होंने ग्वालियर भी जीता, ग्वालियर, तो उन्होंने ग्वालियर विजय करी है। ग्वालियर विजय हुई है फिफ्टीन फिफ्टी नाइन में, ग्वालियर। और ये सब इलाके जब जीते जा रहे हैं उस समय akbar जो है वो संरक्षण में है, कुछ समय तक महान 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 अनगा के शासन में है और कुछ समय तक बैरम खान के शासन में। तो वो रिजेंसी पीरियड चलता है, ठीक है, कुछ लोगों का। उसके बाद वो थोड़े से मुक्त होंगे, फिर स्वतंत्र शासन करेंगे। तो अट्ठारह सौ अट्ठावन में अजमेर और अट्ठारह सौ उनसठ में उन्होंने ग्वालियर जीत लिया। माफ कीजिएगा, अठारह नहीं, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अट्ठावन और पंद्रह सौ, अठारह सौ तो नहीं लिख दिया ना, हाँ ठीक है। इसके बाद पंद्रह सौ साठ में आप ग्वालियर विजय करते हैं, पंद्रह सौ साठ में, माफ कीजिएगा, जौनपुर, जौनपुर विजय करते हैं, जौनपुर विजय करते हैं आप पंद्रह सौ साठ में। तो आपको यहां कहीं, यहां कहीं जौनपुर दिख जाएगा, जौनपुर। तो ये विजय भी आपकी होती है शुरुआती हिस्से में, और यहाँ के शासकों ने ये जो है वो स्वीकार कर लिया है कि ठीक है, अधीनता मुगलों की है। और पंद्रह सौ इकसठ में चुनारगढ़, पंद्रह सौ इकसठ में, पंद्रह सौ इकसठ में आप देखेंगे चुनारगढ़, चुनार का जो किला है वो भी जीत लिया गया है। 1561 चुनारगढ़। तो ये सब प्रारंभिक विजय हैं अकबर की, ठीक है। ये सब कुछ इलाके जो मैंने आपको बताया ये प्रारंभिक विजयों के अंतर्गत आता है। लेकिन अब जो है इसके पश्चात जो है वो तेजी से अकबर ने अपना साम्राज्य जो है वो विस्तार करना शुरू किया है। अब साम्राज्य विषय में, विजय में या विस्तार में लगातार जो है वो तेजी से जो है वो विस्तार करना शुरू करेंगे और बहुत सारे राज्यों के ऊपर मुगल आधिपत्य जो है वो देखने को आपको मिलेगा। तो चलिए इसका मैं एक डुप्लीकेट तैयार कर लेता हूं और जिससे कि आपको ये जो विजय हैं वो लगातार आपको यहाँ से देखने को मिले। तो विजयों को देखने के लिए, विजयों को देखने के लिए हम जो है यहाँ से क्या करेंगे, ये वाला जो पोर्शन है ये हटा देते हैं। साम्राज्य विस्तार, साम्राज्य विस्तार, साम्राज्य विस्तार को आइए देखा जाए। साम्राज्य विस्तार की जब हम बात करेंगे तो अकबर जो है मुक्त शासक होकर के जब साम्राज्य विस्तार कर रहा है तब उसकी बात हो रही। तो सबसे पहले इनका अभियान आपको मालवा के विजय में देखने को मिलेगा पंद्रह सौ बासठ के आसपास, ठीक है। तो पहला अभियान मालवा का है और अंतिम अभियान जो है वो आपको असीरगढ़ का देखने को मिलेगा। मालवा और असीरगढ़ यहाँ पर मध्य और दक्षिण भारत की तरफ आपको देखने को मिलेंगे। तो मालवा में आपको मालूम है बाज बहादुर शासक था, कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि बाज बहादुर वहां पर शासन कर रहे हैं। तो मालवा का शासन कौन, शासक कौन है? मालवा की अगर हम बात करें तो यहाँ का शासक कौन है? बाज बहादुर, बाज बहादुर ये मालवा के शासक हैं और ये स्वतंत्र रहना चाहते हैं, थोड़ा पुर्तगालियों के साथ इनका स्वतंत्र साम्राज्य है। सारंगपुर इनकी कैपिटल हुआ करती थी। तो यहां पर इस विजय को करने के लिए इनकी तरफ से अधम खां को भेजा गया था। तो मालवा के बाज बहादुर से युद्ध किसने किया है? अधम खां ने, अधम खां। तो अब आप मालवा वाला रीजन समझ रहे होंगे कि कहां आपको देखने को मिलेगा, इस जगह पर। ये आपका मालवा प्रांत है। ये, ये हिस्सा कौन सा है, ये जगह कौन सी है? मालवा है लोकेशन। और यहां पर बाज बहादुर से अधम खान युद्ध लड़ेंगे। अधम खान बाज बहादुर को पराजित करेंगे, बाज बहादुर भाग जाते हैं पुर्तगालियों के पास में, लेकिन अधम खान जो है उनके कब्जे में इनका जो खजाना वगैरह है सब आ जाता है। और इसमें जो बताते हैं कि कुछ गड़बड़ियां करी अधम खान ने हिसाब किताब में, बाद में अकबर को पता चला तो अकबर ने इसको जो है आगरा के किले से उठा करके फेंक दिया और मार डाला गया। बाद में शुजात खान जो हैं वो भेजे जाते हैं। शुजात खान बाज बहादुर को गिरफ्तार करते हैं। बाज बहादुर जो है वो क्या हो जाते हैं, गिरफ्तार, ठीक है, शुजात खान के द्वारा, और इनको अकबर के सामने भेजा जाता है।
akbar के पास जब इन्हें भेजा जाता है तो akbar जो है वो इन्हें समझा बुझा करके इनकी गलतियों को माफ़ कर देते हैं और उनको दरबार में स्थान मिलता है और इनको शुरुआत में एक हजारी एक हजारी मनसब दिया जाता है, जो कि बाद में दो हजारी हो जाता है। दो हजारी मनसबदारी इनको मिलती है। तो ये है आपका मालवा विजय। मालवा विजय के बाद आपको मेड़ता विजय देखने को मिलेगी। मेड़ता विजय, और मेड़ता विजय भी आपको वही पंद्रह सौ बासठ के आसपास, ये भी पंद्रह सौ बासठ की है विजय और ये भी पंद्रह सौ बासठ की विजय। मेड़ता, मेड़ता में शासक हुआ करते थे जयमल। सैफुद्दीन को भेजा गया था, यहाँ के शासक जयमल जो हैं उनको पराजित पराजित करने सैफुद्दीन को भेजा गया था। सैफुद्दीन ये अपने अलग अलग कमांडर्स भेजा करते थे अपने तरफ से। तो जयमल इसमें पराजित होते हैं, मेड़ता जो है वो इनके राज्य में मिला लिया जाता है। तो यहाँ कहीं आप मेड़ता की लोकेशन देख सकते हैं। मेड़ता के बाद एक इंपॉर्टेंट जगह है जो गोंडवाना में आपको देखने को मिलेगा और उसको बोलेंगे गढ़ कटंगा, गढ़ या गढ़ा कटंगा, गढ़ा कटंगा, कहीं कहीं गढ़ कटंगा भी लिखा रहता है, या आप सिंपली इसे गोंडवाना कह सकते हैं, गोंडवाना। ये हिस्सा, ये बहुत इंपॉर्टेंट विजय रही, बड़ी फेमस विजय थी। चौरागढ़ का नाम आप लोगों ने सुना होगा। चौरागढ़ का गढ़ और कटंगा, ये दो जगह हैं। तो बेसिकली गोंडवाना की ये दो मुख्यालय हैं जिसको हम लोग चौरागढ़ के नाम से जान रहे हैं, चौरागढ़ और कटंगा के नाम से जान रहे हैं, ये दो मुख्यालय हैं, ठीक है। और यहां पर एक महारानी का नाम आपने सुना होगा, दुर्गावती। किसका नाम सुना होगा? महारानी दुर्गावती। महारानी दुर्गावती चंदेल शासक शालिवाहन की पुत्री हैं और दलपत बुंदेला की पत्नी थी, जिनके बेटे हुए वीर नारायण। पंद्रह में आसफ खान ने यहां पर आक्रमण किया है। 1564 में आसफ खान, आसफ खां को यहां पर आक्रमण करने के लिए भेजा गया है। तो ये लोकेशन आपको यहां कहीं पे देखने को मिलेगी, ये गोंडवाना, गोंडवाना क्षेत्र है, काफी बड़ा क्षेत्र है। गढ़कटंगा इसी के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। तो काफी बड़ा प्रोविंस है ये एमपी के अंदर, ठीक है जी। तो गढ़कटंगा में दुर्गावती के साथ में यहाँ पर इतिहास आपको पढ़ने को मिलेगा, काफी शानदार। चौरागढ़ पर अधिकार कर लेता है आसफ खान बाद में पंद्रह सौ चौंसठ में। फिर इनका एक शानदार अभियान है जिसको हम लोग मेवाड़ अभियान के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? मेवाड़ अभियान।
ठीक है, ये भारतीय इतिहास के काफी प्रसिद्ध अभियानों में से एक है। पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में यहां पर उदय सिंह का शासक हुआ, शासन हुआ करता था, महाराजा या राणा उदय सिंह। उदय सिंह वही हैं जो महाराणा प्रताप जी के पिताजी हैं। इनका शासन हुआ करता था मेवाड़ में। तो ये आपको मेवाड़ रीजन देखने को मिलेगा। यहां पर मेवाड़ समझ लीजिए, यहां पर आप मेवाड़ समझ लें। मेवाड़ का एक बड़ा सा क्षेत्र है, है ना, इस तरह से, मतलब मैं छोटी छोटी जगहें लिख रहा हूं लोकेशंस में, लेकिन वो बड़े बड़े लोकेशंस हैं। तो मेवाड़ में उदय सिंह का शासन हुआ करता था। इनकी राजधानी चित्तौड़ हुआ करती थी, मेवाड़ की राजधानी। यहीं पर आप मान लीजिए कि चित्तौड़ है, इसी जगह कहीं चित्तौड़, ये इनकी राजधानी हुआ करती थी। और इसी चित्तौड़ पर कब्जा करने के लिए आ, अभियान किया गया था। मुगलों की सेना जो है वो राजपूतों से लड़ती है, राजपूत इसमें थोड़े कमजोर पड़ते हैं। उदय सिंह को युद्ध छोड़ युद्ध क्षेत्र छोड़ करके निकलना पड़ता है जयमल और फत्ता के कहने पर। तो बाद में जयमल और फत्ता ये बड़ी वीरतापूर्वक लड़ते हुए शहीद होते हैं। आ, जयमल और फत्ता जो हैं इनकी मूर्ति बाद में, इनकी वीरता से प्रभावित होकर के इनकी मूर्ति जो है वो बाद में akbar ने आगरा फोर्ट में लगवाई थी। तो वैसे मध्यकालीन भारत में आपको मूर्ति कला नहीं देखने को मिलती, लेकिन akbar के समय में ये मूर्ति कला आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, ये 57, हाँ पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में ये लड़ाई करी गई थी। पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में ये लड़ाई करी गई थी। इसके बाद इसी एरिया में, राजपूत इलाके में ही आप रणथंभौर जगह देखेंगे, यहां कहीं पर रणथंभौर, रणथंभौर, तो रणथंभौर विजय जो है वो हुई है, रणथंभौर। ठीक है, रणथंभौर के शासक हुआ करते थे आ, आ, सुरजन राय, सुरजन राय। तो सुरजन राय पराजित हुए और ये पराजित हुए फिफ्टीन सिक्सटी नाइन में ये पराजित हुए। तो इनको पराजित होना पड़ा और पराजित होकर के ये राज्य जो है वो भी किसके कब्जे में आ गया, वो भी akbar के कब्जे में आ गया। तो ये हिस्सा जो है वो रणथंभौर का हुआ। इसी तरीके से रीवा की मैं बात करूंगा। रीवा, में जगह होगी कलिंजर, कलिंजर रीवा, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट घटना है भाई, रीवा, कलिंजर या कालिंजर, कालिंजर विजय हुआ है। ये भी akbar की महत्वपूर्ण विजयों में से एक है। और यहाँ के राजा हुआ करते थे राजा रामचंद्र, राजा रामचंद्र ये पराजित हुए, ठीक है, इनको पराजय का मुंह देखना पड़ा, ये पराजित हुए। और जो रीवा का इलाका है वो भी मुगल शासन के अधीन जो है वो आ जाता है 1569 के अंतर्गत। आप लोगों ने तानसेन का नाम सुना होगा, ये 1569 लिख लीजिए यहाँ पर, 1569। यहीं रीवा से ही तानसेन बिलोंग करते हैं। तानसेन, तानसेन संगीतज्ञ जो हैं, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्या बता सकते हैं कि तानसेन का वास्तविक नाम क्या है, किसी को मालूम है? जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। तो तानसेन यहीं से बिलोंग करते थे। उसके बाद 1570 में इन्होंने राय कल्याणमल को हराया है और बीकानेर का जो इलाका है उस पर कब्जा किया है। तो आपको यहां कहीं पर बीकानेर देखने को मिलेगा, यहां कहीं पर आपको बीकानेर देखने को मिलेगा, बीकानेर ये जगह है। बीकानेर में राय कल्याणमल, बीकानेर राय कल्याणमल ये पराजित हुए हैं बीकानेर में, और बीकानेर का प्रोविंस जो है वो इनमें आ गया। और इसी समय 1570 में ही हर राय रावल, हर राय रावल जो है वो पराजित हुए हैं, जैसलमेर के शासक हुआ करते थे, जैसलमेर के, जैसलमेर। तो आपको यहाँ पे जैसलमेर देखने को मिलेगा, यहाँ कहीं पर जैसलमेर, ठीक है। तो बीकानेर और जैसलमेर वाला जो इलाका है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें हरराय रावल जो है वो पराजित हुए हैं और इन लोगों ने बेसिकली आत्मसमर्पण सा कर दिया है। और ये 1570 की बात है, 1570 की बात है। इन्होंने क्या किया है, आत्मसमर्पण। तो ये हिस्सा जो है ये भी akbar के पास आ गया।
एक इंपॉर्टेंट युद्ध आपको देखने को मिलेगा 18 जून 1576 को। 18 जून 1576 को एक युद्ध आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है, जिसको बोलते हैं हम हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध, मेवाड़ है, समझ में आया कि नहीं आया? मेवाड़, यहां पर मुगलों की लड़ाई हुई है। विस्तार तो बहुत कुछ है इसका, लेकिन हम क्योंकि मैप की चीजें पढ़ रहे हैं तो हल्दी घाटी का जो प्रोविंस है वहां पर अधिकार किया गया है। तो हल्दी घाटी आपको तकरीबन यहां कहीं देखने को मिलेगी। ये इलाका हल्दी घाटी का है, हल्दी घाटी, ठीक है। प्रसिद्ध युद्ध आपने देखा होगा कि akbar की तरफ से इसमें मानसिंह लड़ने आया था, लेकिन वो किसी भी प्रकार से विजित घोषित किया जाए ऐसा माना नहीं जा सकता, क्योंकि युद्ध का अंतिम परिणाम जो आना था वो इस बात पे आना था कि उसने राणा को गिरफ्तार कर लिया हो, पर राणा तो इनकी गिरफ्त से बाहर रहे। हालांकि बाद में मेवाड़ के ऊपर अधिकार कर लिया गया, गोगुंडा सहित उदयपुर के काफी बड़े हिस्से पर मुगलों का क्या हो गया, अधिकार हो गया। ठीक है, तो ये सब चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है। तो वो हल्दी घाटी वाला इलाका है जो मैंने आपको यहां पर दिखाया। अब कुछ और प्लेसेस मैं आपको दिखा देता हूं, लेकिन उससे पहले ये दक्षिण के अभियान बेसिकली मैं दिखाना चाहता हूं, और दक्षिण के अभियानों के लिए मुझे ये लोकेशन यहां से खाली करनी पड़ेगी जो यहाँ पर फिल आउट हो चुकी है। ठीक है, चलिए मैं इसको ऐसे वापस भी लिख देता हूँ, विस्तार। लेकिन दक्षिण के राज्य में जाने से पहले अभी कुछ और राज्य हैं, क्योंकि इधर गुजरात वगैरह का हिस्सा भी छूटा रह गया है, तो मैं इनको भी थोड़ा सा कवर कर देता हूँ। ठीक है, वो भी हिस्से आपके पढ़ाई के अंतर्गत आ जाएंगे तो ठीक रहेगा। पर ये जगह जो है वो मैं साफ कर देता हूँ। ठीक, अब देखिए इसमें आपको कुछ अभी चलेंगे, दक्षिण की तरफ भी चलेंगे, लेकिन थोड़ा पहले और इनके विजय अभियानों को देखा जाए। आ, तकरीबन अगर आप देखेंगे तो 1772 के आस, 1572 के आसपास गुजरात के शासक हुआ करते थे सुल्तान मुजफ्फर तृतीय, यहाँ के शासक हुआ करते थे। तो गुजरात वाला जो हिस्सा है यहाँ पर 1572 के आसपास कैंपेनिंग की जा रही है, 71-72 आप कह सकते हैं इसको। ठीक है, और यहाँ पर सुल्तान मुजफ्फर सुल्तान मुजफ्फर थर्ड ये यहाँ पे शासन कर रहे हैं। और सुल्तान मुजफ्फर तृतीय के एक सेनापति या हम कह सकते हैं कि संरक्षक हुआ करते थे, जिनका नाम था इतमिद खान। इतमिद खान या एहतियात खान भी कहीं कहीं लिखा रहता है। बेसिकली इन्होंने ही अकबर को इनवाइट किया क्योंकि ये राज्य को ठीक तरीके से संचालित नहीं कर पा रहे थे। अकबर को बुलाया गया है, अकबर ने हराया है। फिर यहां पे मिर्जा अजीज कोका को गुजरात का सूबेदार बना दिया। सूबेदार किसको बनाया अंत में? मिर्जा अजीज, अजीज कोका को। तो मिर्जा अजीज कोका जो हैं वो गुजरात के सूबेदार बन गए। तो भाई ये आपका गुजरात का प्रोविंस है, इसमें कोई दो राय नहीं है, गुजरात का हिस्सा है। गुजरात का सूबेदार बनाया गया, लेकिन कुछ दिन बाद यहां पर विद्रोह हो गया। अभी ये आगरा पहुंचा था अकबर यहाँ पे सब कुछ शांत करके, लेकिन जब पता चला कि यहाँ फिर से विद्रोह हो गया है तो फिर इसे आगरा से वापस आना पड़ा। कहते हैं कि मुगल सल्तनत में अगर आप देखें तो सबसे तीव्रतम अटैक्स में से एक है, क्योंकि वो नौ, कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग ग्यारह दिन कहते हैं, नौ या ग्यारह दिन के भीतर वो वहां से पलट के वापस आया था आक्रमण करने के लिए और गुजरात को विजय किया। फिर इनकी कुछ पूरब की विजय हैं जिसमें आप बंगाल और बिहार की विजय को देख सकते हैं। बंगाल और बिहार का जो एरिया है, इधर वाला जो एरिया है, ये विजित करते हुए आप दिखाई देते हैं इन इलाकों में। सत्रह सौ छिहत्तर की बात है, इन एरियाज में दाऊद खान का शासन हुआ करता था। किसका एरिया हुआ करता था ये? दाऊद खान। हालांकि दाऊद खान जो है वो पराजित होते हैं और बिहार में राजमहल की पहाड़ियां हैं, वहां पर एक युद्ध होता है, उसमें दाऊद पराजित होते हैं और मारे जाते हैं। तो इस तरीके से बंगाल और बिहार का जो हिस्सा है वो भी कब्जे में आ जाता है किसके? अकबर के। ठीक है, तो यहां आप बिहार मान लीजिए, ठीक है जी, यहां आप बिहार मान लीजिए और इधर आप बंगाल मान लीजिए, और क्या, ठीक, तो ये बंगाल का हिस्सा हो गया और ये बिहार का हिस्सा हो गया, बिहार और बंगाल। ये प्रोविंसेस भी किसके पास में आ गए हैं? ये भी अकबर के पास में आ गए, बंगाल बिहार वाला हिस्सा आ गया। फिर पश्चिमोत्तर में इनका एक अभियान होता है जो कि अकबर के सौतेली भाई के विरुद्ध किया गया है।
तो ये, ये अभियान 1581 में काबुल में हुआ है। कहाँ हुआ है? काबुल। काबुल 1581 में एक अभियान किया गया है। तो काबुल भाई आपको यहां कहीं देखने को मिलेगा, ये हिस्सा आपका काबुल का है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। काबुल का अभियान हुआ है। तो इसमें शहजादा मुराद को भेजा गया। मुराद जो है वो अकबर की तरफ से युद्ध करने जाते हैं। अकबर के सौतेले भाई हुआ करते थे मिर्जा मोहम्मद हकीम, मिर्जा मोहम्मद हकीम, ठीक है, उनको उनके पास भेजा गया था इनको युद्ध करने के लिए, और इस युद्ध में मिर्जा मोहम्मद हकीम जो है वो हार जाते हैं। इनके हारने के बाद अकबर ने यहाँ पर बख्तुनिशा बेगम को यहाँ का गवर्नर बनाया था, और कहा जाता है कि मुगल इतिहास में ये पहली आ, महिला, मुस्लिम महिला गवर्नर हुआ करती थी। इसके बाद किसी एक और व्यक्ति को भी, आ, महिला थी, उनको भी गवर्नर बनाया गया, लेकिन अंततः जो है मान सिंह को ये इलाका दे दिया गया था। काबुल का इलाका जो है बाद में किसको दे दिया गया था? मान सिंह को। लेकिन उससे पहले आपको वो नाम जरूर याद रखना है, बख्तुनिशा बेगम का। किसका? बख्तुनिशा बेगम। पहले इन्हीं को गवर्नर बनाया गया था, यही गवर्नर बनी थी काबुल की, पहली मुस्लिम महिला गवर्नर इनके समय में। उत्तर में चाक वंश के एक शासक हुआ करते थे यूसुफ खान। तो आपको यहां कश्मीर में, कश्मीर में चाक वंश का शासक हुआ करता था यूसुफ खान, यूसुफ खान। तो यहां पर भी कैंपेनिंग हुई है, ठीक है, कश्मीर। चाक वंश के शासक हुआ करते थे यूसुफ खान, इनके अगेंस्ट में कैंपेनिंग की गई है। आ, तो ये ये हिस्सा भी जो है जीत लिया गया, ठीक है, कश्मीर अभियान में। फिर छोटे मोटे और भी अभियान होते रहे। कहते हैं कि पंद्रह सौ पिचासी में यूसुफ खान ने आ, संधि कर ली थी, यहाँ पर भगवान दास अटैक करने के लिए गए थे कश्मीर अभियान के दौरान। तो 1585 की बात है बेसिकली, ये पंद्रह सौ पिचासी की बात है। भगवान दास गए थे, भगवान दास के साथ में इनकी क्या हो गई थी, संधि हो गई थी। आमेर के शासक भगवान दास हुआ करते थे, तो उनसे संधि हो गई थी इनकी। मिर्जा शाहरुख भी गए थे साथ में। फिर उसके बाद पंद्रह सौ इक्यानवे में अब्दुल रहीम खान खाना ने यहां पे सिंध प्रोविंस आपका पड़ेगा, ये पूरा का पूरा सिंध का इलाका है, ठीक है, ये पूरा का पूरा आपका ये सिंध का इलाका कहलाता है इधर, ठीक है, ये पूरा का पूरा प्रोविंस जो है वो सिंध का प्रोविंस कहलाता है। तो सिंध को जीता हुआ था, सिंध को जीता गया अब्दुल रहीम खाने खाना के द्वारा। उन्होंने सिंध के ऊपर अटैक किया और सिंध को जीता था। तब उस समय सिंध को थाटा कहा जाता था। 1591 की बात है, पंद्रह सौ इक्यानवे में थाटा पर विजय रहीम दास जी की हुई है, ठीक है। पंद्रह सौ इक्यानवे की घटना ये। और पंद्रह सौ बानवे में उड़ीसा को, उड़ीसा को जीतने के लिए भेजा गया था ये वाला हिस्सा उड़ीसा, ये पंद्रह सौ बानवे में मानसिंह जीत करके लाए थे। तो ये सब छोटे-छोटे हिस्से हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं, जो अकबर के विजय अभियान में सब शामिल होते हैं, एक के बाद एक के बाद एक। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं उत्तर का बहुत बड़ा हिस्सा जो है अब यहाँ पर कवर हो चुका है। अब यहाँ पर एक बड़ा सा हिस्सा आपका उत्तर का कवर हो चुका है, ठीक है। उत्तर में इस हिस्से के अतिरिक्त जो है एक पॉइंट आपको मैं आपको और यहाँ पर बता देता हूँ, एक और पॉइंट बता देता हूँ जो आप चाहें तो याद रख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे तो मैंने बहुत सारे लिख दिए, इसको मैं मिटा देता हूँ। पिछले वाले तो स्लाइड में आपके पास में ये है ही, क्योंकि कश्मीर वाला इलाका यहाँ पर बने रहने की कोई ज़रूरत नहीं, कश्मीर उधर था हमारे पास में। सिंध वाला हिस्सा मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया, तो इसको भी हम मिटा देते हैं। और यहीं आपको एक लोकेशन देखने को मिलेगी, कांधार, ठीक है, कांधार भी आपको एक लोकेशन देखने को मिलेगी। तो कांधार का भी विजय अभियान है, कांधार, कांधार को भी जीता गया है 1558 में, पंद्रह सौ अट्ठावन में। तो कांधार वाला भी पश्चिम उत्तर भार, भारत की बात कर रहे हैं उस समय, तो यहाँ के दुर्ग पर विजय अभियान किया गया। तो एक्चुअली पहले से कांधार इनके पास में था, लेकिन 1558 में कांधार जो है वो मुगलों के हाथ से निकल गया, मुगलों के हाथ से निकल गया, निकल गया। और जब ये मुगलों के हाथ से निकल गया कांधार, तो इसे काफी समय तक मुगल जो है वो वापस नहीं पा पाए। तो अ, अकबर के समय में पंद्रह सौ पंचानवे में, 1595 में इसको लेकर के अभियान किया गया। और आप ये आ, मान के चलिए कि 1595 में उसको लेकर के काफ़ी वहाँ पर झगड़ा हुआ। ईरान ने अपनी दावेदारी हमेशा यहाँ पर बनाए रखी। मुगल सूबेदार हुआ करते थे शाहबेग, उस शाहबेग को यहाँ से हटा दिया गया था, निकाल दिया गया था। तो इसी चीज़ को लेकर के वहाँ पर युद्ध सी स्थिति बनी थी। तब अब्दुल रहीम खाने खाना को भेजा गया था कांधार दुर्ग पर अधिकार करने के लिए। तो उन्होंने अब्दुल रहीम खाने खाना ने कांधार दुर्ग पर क्या किया, अधिकार किया। तो ये एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको और ध्यान रखना है। अब हम दक्षिण के अभियान की तरफ चलेंगे। अब हम दक्षिण के अभियान की तरफ चल सकते हैं। दक्षिण अभियान। अब दक्षिण अभियान में कुछ इलाके हैं जो आपको इंपॉर्टेंटली याद रखने हैं, कहां कहां लोकेट हो सकते हैं वो। इनमें सबसे पहले खानदेश की मैं बात करूंगा। देखिए खानदेश जो रीजन है ये आपका दक्षिण में उल्टी बहने वाली दो नदियां हैं, नर्मदा और ताप्ती। इन्हीं दोनों नदियों के बीच की भूमि जो है ये खानदेश कहलाती है। तो अगर आप देखेंगे तो भाई यहां से तकरीबन कुछ ये आपकी नर्मदा नदी बह रही है और ये आपकी ताप्ती रिवर बह रही है। तो नर्मदा और ताप्ती के बीच का जो इलाका है ये ये इलाका आपका क्या कहला रहा है? ये इलाका आपका खानदेश कहला रहा है। ये खानदेश है, ये पूरा इलाका आपका क्या है? खानदेश है। तो पहले खानदेश अभियान की बात यहां पर हो रही है कि खानदेश पर दक्षिण के अभियानों में akbar का खानदेश अभियान पहले हुआ पंद्रह सौ बासठ के आसपास। कब हुआ? 1562 में। पंद्रह सौ बासठ में यह अटैक आपको देखने को मिलता है दक्षिण भारत में। तो पीर मोहम्मद खान का आक्रमण हुआ है, वहां के शासक हुआ करते थे अली रजा खान। तो अली रजा खान और अली रजा खान और पीर मोहम्मद का युद्ध हुआ है इसमें। पीर मोहम्मद, ये पीर मोहम्मद जो है अली रजा खान से युद्ध करने के लिए जाते हैं। अली रजा खान ने अधीनता स्वीकार कर ली है और फिर बाद में इसी अली रजा खान का एक बेटा है जिसका नाम है मीरन बहादुर, उसने अपने आप को फिर से स्वतंत्र करा लिया और स्वतंत्र करा करके असीरगढ़ के दुर्ग में जाकर के छुप गया। तो आपको यहीं कहीं पर असीरगढ़ देखने को मिलेगा, असीरगढ़ का फोर्ट, असीरगढ़ फोर्ट, असीरगढ़, ये देखने को मिलेगा। तो इन्हीं का बेटा है अली रजा खान का ही बेटा है जिसका नाम है मीर बहादुर या मीरन बहादुर। मीरन बहादुर ने क्या किया, अपने आप को पहले तो स्वतंत्र घोषित किया और बाद में जो है ये, ये असीरगढ़ में जाकर के, असीरगढ़ में जाकर के छुप गए अपने आप को। फिर ये असीरगढ़, इसी असीरगढ़ को विजय प्राप्त करने के लिए अंतिम कैंपेन जो है वो किया गया था 1601 में, बहुत बाद में, 1601 में, ठीक है। और असीरगढ़ जो है वो बहुत सुरक्षित दुर्ग माना जाता था। कहते हैं कि सोने की कुंजी से इसको खुलवाया गया था, मतलब वहां पे जो गेट कीपर था उसको पैसे दिए गए थे। तो 1601 में, 1601 में अंतिम विजय अभियान है, अंतिम विजय अभियान विजय अभियान है किसका? अकबर का, जिसमें उसने विजय हासिल करी है। तो ये मैं पहले ही पढ़ा दिया हूं अंतिम वाला, इसको बाद में नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन बीच में एक और विजय अभियान आपको देखने को मिलेगा जो कि अहमदनगर का है। तो अहमदनगर भी यहां पर देख लेते हैं, आइए। ठीक है, अहमदनगर वाला जो हिस्सा है वो भी हम देख लेते हैं। अहमदनगर, अहमदनगर। अब अहमदनगर जो है वो भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। अहमदनगर, अहमदनगर की इंपॉर्टेंस कुछ यूं है कि यहां के शासक हुआ करते थे बुरहानुल मुल्क। बुरहान उल मुल्क जो है ये यहाँ के शासक हुआ करते थे, अहमदनगर के शासक थे बुरहानुल मुल्क। और इनकी एक बहन हुआ करती थी जिनका नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा, चांद बीबी। चांद बीबी पहले बीजापुर की रा, की, रा, की रानी हुआ करती थी। चांद बीबी ये बीजापुर की रानी थी, लेकिन अपने भतीजे की संरक्षिका बनकर के ये कुछ समय के लिए यहाँ अहमदनगर आई हुई थी। तो 1595 में इस अहमदनगर पर अटैक करने के लिए, पंद्रह सौ पंचानवे में अहमदनगर पर अटैक करने के लिए दो लोगों को भेजा गया, जिनमें एक मुराद थे और एक रहीम दास थे, वही अब्दुल रहीम खाने खाना। लेकिन इनका आपस में कुछ मतभेद हो गया, इसलिए बाद में दूसरे लोगों को विजय अभियान के लिए भेजना पड़ा, जिसमें दानियाल, दानियाल और अबुल फजल का नाम आता है। अबुल फजल, ये लोग जो हैं जाते हैं इस पर आक्रमण करने के लिए, इस अहमदनगर पर। और इन लोगों ने सोनपत की एक लड़ाई लड़ी है 1597 में, और उसी समय जो है यहाँ पर एक संधि हो गई है और उसमें जो है चीज़ें ख़त्म कर ली गई। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि ये जो अहमदनगर वाला इलाका है ये भी आ, इनके हाथ में आ जाता है। बाद में अंत में अंतिम लड़ाई जो है वो असीरगढ़ की होती है, जो कि मैंने आपको कब बताई, 1609 में बताई। तो ये अकबर के विजय अभियान है, ये अकबर के द्वारा जीते गए हिस्से हैं जो आप शायद यहाँ पर मैप में देख पा रहे होंगे। तो ओवरऑल एक बहुत बड़ा सा हिस्सेदारी आपको निस्संदेह जो है वो देखने को मिलती है, एक काफ़ी बड़ी सी हिस्सेदारी आपको देखने को मिल रही है यहाँ पर। और वो कौन सी है मैं यहाँ पर मैपिंग में उसको कवर कर देता हूँ। तो आप देखिए तकरीबन ये सब हिस्सा जो है पूरा जीता हुआ है, इधर का हिस्सा लगभग लगभग, और आप इसे यहाँ से ऐसे जोड़ सकते हैं।
और यहाँ से ऐसे जोड़ सकते हैं आप इसे, इस तरह से जोड़ लीजिए ये इलाका। तो ये इलाका मोटे मोटे तौर पर akbar का आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो मैं इसे कलर फिल कर देता हूं जिससे कि आप इसे पहचान सकें। ठीक है, ये जो प्रोविंस है, ये प्रोविंस, ये वाली जो हिस्सेदारी है, ये आप देख सकते हैं कि तकरीबन तकरीबन ये हिस्सा मोटे मोटे तौर पर। ठीक है, तो आई होप कि आपको ये पॉइंट्स जो हैं वो क्लियर हुए होंगे, है ना। ये पॉइंट्स जो हैं वो क्लियर हुए होंगे, सारे के सारे पॉइंट्स आपने समझ लिए होंगे ना, ये सब। तो ये मोटा हिस्सा जो है आपको समझ में आया मैपिंग का। मैपिंग का ये पार्ट है, ये सारा पोर्शन आपका मैपिंग का है। तो ऐसा नहीं है कि akbar का इतिहास सिर्फ इतना ही है या फिर इससे ज़्यादा akbar का इतिहास नहीं है, ज़रूर है, लेकिन मैंने तो केवल उनके विजय अभियान बनाए हैं, बताए हैं जो आपको मैपिंग में बहुत सहायता करेंगे, जो आपको किसमें बहुत सहायता करेंगे, मैपिंग में जी बहुत सहायता करेंगे। तो आपको तो मैपिंग के ऊपर ध्यान रखना है तो बिल्कुल रखिए, और ये इलाके इसी तरीके से आप ज़रूर अपने मैप में खुद से भी ड्रॉ कीजिए। मतलब आप जितना खुद से ड्रॉ करेंगे उतना आपको और ज़्यादा आएगा समझ में। ठीक है, उतना आपके अंदर और समझ जो है वो विकसित हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए आज के सेशन में फ़िलहाल इतना ही। जाने से पहले कुछ चीज़ें मैं आपको ज़रूर बता देना चाहता हूँ, जैसे कि इसकी विधिवत डिटेल आप जब पढ़ोगे और ख़ास तौर से जब पी टू आई बैच में आप पढ़ोगे तो आपको पढ़ने में जो आनंद आएगा वो अलग ही आनंद होगा। और यही आनंद आपको हम 8 जुलाई से इस बैच में प्रदान करेंगे। शाम को 6 बजे बैच शुरू हो रहा है। virad लाइव कोड का तुरंत इस्तेमाल कीजिए। 2025 का समय निकलता जा रहा है, समय निकल जाए उससे पहले सही समय पे अपने बैच को ज्वाइन करके अपनी पढ़ाई को। अब आप सोचिए कि अगर यूट्यूब में ऐसी पढ़ाई है तो ऑनलाइन में जब हम लोग पढ़ाते होंगे तो कैसी पढ़ाई होती होगी, शानदार ही होती होगी और ज़्यादा बहुत अच्छे से समझ में आती होंगी चीज़ें, ज़्यादा समय व्यर्थ नहीं करना पड़ेगा और आसानी से आपका जो UPSC है वो निकलने में सहायता मिलेगी। तो चलिए फिलहाल इतना ही। और जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप हमें इस नाम से virad dubey इस नाम से संपर्क कर सकते हैं और यही हमारा ईमेल आईडी भी है। आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.